हेलो दोस्तों, रेलवे के कैंडिडेट के द्वारा खासकर दो मांगों के लिए, पहला ntpc cbt 2 के लिए यूनिक सात लाख कैंडिडेट का सिलेक्शन होना और दूसरा ग्रुप डी में cbt 2 एग्जाम नहीं होना, इन दो मांगों के लिए ज़बरदस्त प्रदर्शन किया गया, जिसके कारण रेल मंत्री को खुद दो बार इन मामलों पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करना पड़ा। और रेल मंत्री का कहना है कि इन दोनों मामलों को देखने के लिए कमेटी का गठन कर दिया गया है। इसी कमेटी के द्वारा इन दोनों मामलों का निपटारा किया जाएगा और कमेटी को लास्ट डेट यानी कि अपना रिपोर्ट सबमिट करने के लिए लास्ट डेट चार मार्च रखा गया है, जिसके कारण ntpc cbt 2 exam जो कि पंद्रह फरवरी से होने वाले थे और रेलवे group d exam जो कि तेईस फरवरी से होने वाले थे, दोनों एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया कि चार मार्च तक तो कमेटी को रिपोर्ट सबमिट करने के लिए कहा गया है, इसलिए दोनों एग्जाम को पोस्टपोन कर दिया गया। तो सबसे बड़ी बात अब यह है कि ntpc cbt 2 exam और रेलवे group d exam अब कब लिए जाएंगे, इससे जुड़ा कुछ अपडेट है। अपडेट के अनुसार ही आप लोगों को बताने वाले हैं कि ntpc cbt 2 exam और group d exam कब शुरू हो सकते हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं कि आज के न्यूज़पेपर में दिया गया है कि अब छात्रों को अप्रैल मई तक करना होगा इंतजार। इसमें आगे कहा गया है कि आरआरबी द्वारा परीक्षा पर कमेटी गठित करने और छात्रों का पक्ष लेने के बाद अब पूरी परीक्षा को फिर से रिशेड्यूल किया जाएगा। रेल मंत्रालय के द्वारा अभी कमेटी गठित की गई है। कमेटी को चार मार्च तक रिपोर्ट देनी है। ऐसी स्थिति में अब छात्रों को परीक्षा के लिए इंतजार करना पड़ेगा। उम्मीद जताई जा रही है कि पांच राज्यों में चुनाव के बाद ही परीक्षा आयोजित कराई जाएगी। उसके बाद कहा गया है कि अब परीक्षा की उम्मीद अप्रैल और मई में ही है, यानी कि अप्रैल और मई में ही अब ntpc cbt 2 exam और रेलवे group d exam हो सकते हैं, क्योंकि चार मार्च तक तो कमेटी को फाइनल रिपोर्ट सबमिट करने के लिए कहा गया है, उसके बाद ही इस पर फैसला लिया जाएगा। उसके बाद ही यानी कि अप्रैल या मार्च लास्ट में ntpc cbt 2 exam पहले लिए जाएंगे, उसके बाद group d exam शुरू किए जाएंगे। तो अब आप लोगों को कम से कम मार्च के लास्ट तक तो इंतजार जरूर करना पड़ेगा। मार्च के लास्ट में ही ntpc cbt 2 exam शुरू हो सकते हैं और उसके बाद रेलवे group d exam शुरू हो सकते हैं। तो ntpc cbt 2 exam और रेलवे group d exam दोनों एग्जाम से रिलेटेड जैसे ही और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।